हे गाइस, तो कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है Atmix की एक और न्यू वीडियो में। आज की वीडियो होने वाली है German shepherd की फुल ग्रोथ शेड्यूल के ऊपर, जैसे ज़ीरो से लेके ट्वेल्व मंथ तक उसे क्या खाने देना है और उसके बाद आपको क्या कंटिन्यू रख सकते हैं। साथ साथ आपको काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ मैं कि पूरी लाइफ में आपको उसके काम आएगी। तो ये वीडियो स्किप ना करें क्योंकि बीच में काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप्स मैं देने वाला हूँ। ये वीडियो को पूरा देखिए, लाइक एम रखते हैं हम वन के का, तो ज़रूर से कंप्लीट कीजिएगा। वीडियो को एक लाइक के साथ शुरू करते हैं। अब देखिए, German shepherd डॉग ब्रीड को काफ़ी सारे लोग बहुत ज़्यादा एडॉप्ट कर रहे हैं क्योंकि ये डॉग ब्रीड है ही इतनी प्यारी, साथ साथ काफ़ी अच्छी और काफ़ी इंटेलिजेंट भी होती है, तो सबकी फेवरेट बनती जा रही है। तो one of the popular dog breed में से एक है। तो इन डॉग ब्रीड को आपको पूरे लाइफ में क्या खाने नहीं देना चाहिए, मैं आपको पहले वो बता देता हूँ। नंबर वन, स्वीट्स। अब देखिए, कोई भी मीठी चीज़ हो गई, जैसे केक हो गया, शुगर हो गई या फिर चॉकलेट हो गई, कुछ भी ऐसा जो मीठा हो वो आप अपने डॉग ब्रीड को कभी ना दें। कभी कभार गलती से समझ लो बर्थडे हो तो छोटा सा पीस या गलती से खा भी लिया उसने तो चलता है, लेकिन ऐसा नहीं कि आप हर दूसरे दिन उसको स्वीट्स दे रहे हो, तीसरे दिन कुछ मीठा खाने दे रहे हो, मीठा मीठा सब दे रहे हो, शक्कर वाली चीज़ें दे रहे हो, नहीं। डॉग ब्रीड की जो है हेयर फॉल की इश्यू, स्किन प्रॉब्लम, एलर्जी सब ये मीठे से जुड़ा होता है। साथ साथ आपके डॉग ब्रीड को ये लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल करता है, जैसे कि उसकी हेल्थ वाइज या फिर डिजीज़ हो सकती है, डायबिटीज़ हो सकती है, तो काफ़ी सारे इश्यूज़ आ सकते हैं। तो पूरी लाइफ टाइम में आपको याद रखना कि उसको मीठी चीज़ें आपको नहीं देनी है। फ्रूट्स में दे रहे हो चलता है, लेकिन अगर अलग से कोई शुगर वाली चीज़ें, कोई मीठी चीज़ बनी हुई या फिर कुछ और ऐसा जो पूरा मीठा ही हो और कुछ नहीं हो, वो सब चीज़ें नहीं चलेगी, फ्रूट्स चलेंगे। नंबर टू पे आता है सॉल्ट। आप अपने डॉग ब्रीड को अगर सॉल्ट देते हो तो उससे भी उसको लॉन्ग टर्म में प्रॉब्लम हो सकती है। तो जो नमक वाली चीज़ें हैं वो आपको डॉग ब्रीड को नहीं देनी। नंबर टू में एक और आता है मिर्च मसाले वाली चीज़ें। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, जो भी घर पे कुछ बन रहा है मिर्च मसाले वाला बन गया, वो अपने डॉग ब्रीड को अपने ही हाथ से खिला रहे हैं। उन्हें नहीं पता वो अपने डॉग ब्रीड को एक जहर खिला रहे हैं, क्योंकि वो डॉग ब्रीड के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होगा, चाहे वो किसी भी चीज़ में हो, हेल्थ में हो, स्किन प्रॉब्लम्स में हो या फिर एलर्जीज़ में हो। तो आप अपने डॉग ब्रीड को मिर्च मसाले वाली चीज़ें ना खिलाएं। नंबर थ्री पे आता है मिल्क। मिल्क भी आपके आपके डॉग ब्रीड को नहीं देना चाहिए। अब काफ़ी सारे लोग ये मुझे बोलते हैं कि सर मैंने तो देखिए कई सारे डॉग ब्रीड जिन्हें मिल्क देते हैं और वो तो हेल्दी है, कुछ हो नहीं रहा। तो देखिए, मिल्क ऐसी चीज़ है जो धीरे धीरे पॉइजन की तरह काम कर सकती है, आगे चल के आपके डॉग ब्रीड के लिए बहुत हार्मफुल हो सकती है, क्योंकि काफ़ी सारे डॉग ब्रीड उससे एलर्जिक हो जाते हैं, लूज मोशन हो सकता है, साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो आप अपने डॉग ब्रीड को ना दें तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
तो ये चीज़ें हो गई जो आपकी डॉग ब्रीड को आपको कभी नहीं देनी है। अब आता है कि उसको जो है एडॉप्ट मैं कब करूँ। अब देखिए, कभी भी अगर आप डॉग ब्रीड ले रहे हो तो उसको 30 या 45 दिन के बाद ही एडॉप्ट करें। अब ये सजेशन मैं हर एक डॉग ब्रीड जो ओनर होते हैं उनको देता है। वो क्यों? क्योंकि देखिए डॉग ब्रीड को अगर आप जल्दी एडॉप्ट करते हो उसको उसकी मदर का मिल्क नहीं मिल पाता। German shepherd एक ऐसी डॉग ब्रीड है जो कि काफ़ी एनर्जी से भरी होती है, एक्टिव होती है, काफ़ी हेल्दी होती है, लेकिन उसको अगर बचपन में ही ये चीज़ें नहीं मिलती उनकी मदर का मिल्क, तो आगे चल के वो जल्दी बीमार पड़ जाएगी, एक्टिव नहीं रहेगी, हेल्थ इश्यूज़ या फिर दिखने में भी इतने अच्छे नहीं लगेंगे। इसलिए एडॉप्ट कर रहे हो तो 45 दिन के बाद ही एडॉप्ट करें। तो अब मैं बात करता हूँ कि उसको अगर आप 45 दिन के बाद या फिर एक महीने के बाद ला देते हो तो उसे क्या देना चाहिए। तो डॉग ब्रीड को आपको एडॉप्ट करने के बाद काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि मैं उसको अभी से चिकन या एग देना स्टार्ट कर देता हूँ, जिससे क्या होगा कि वो हेल्दी रहेगा। लेकिन नहीं, ये बड़ी गलती कभी ना करे, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो है हार्ड फूड दे देते हैं। इसलिए मैं बार बार कहूँगा कि डॉग ब्रीड को हार्ड फूड इस एज में नहीं देना है, ये उसके लिए हार्मफुल हो सकता है। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि एक साथ दो दो एग दे देती है, तो काफ़ी बार ऐसा देखा है, केसेस आए कि डॉग ब्रीड ऐसा ही इसी कारण की वजह से डेथ हुई है उनकी। तो डॉग ब्रीड को इस एज में आपको जो है कोई भी हार्ड फूड स्टार्ट नहीं करना है। तो आपको देना क्या है, आप उसे सेरेलैक दे सकते हो। कोई भी मेडिकल शॉप को शॉप पर आपको आसानी से ये मिल जाएगा। इसको देना भी काफ़ी इजी होता है, कुछ नहीं, आपको थोड़ा सा पानी गर्म कर लेना, उसमें ये मिक्स करना है और इस तरह से देना है कि आपकी डॉग ब्रीड का टम्मी फुल रहे। आप चाहे तो दिन में जो है आपके हिसाब से पोर्शन वाइज दे सकते हो, लेकिन ऐसा भी मत दीजिए कि बहुत ज़्यादा फिट कर दिया और ऐसा भी मत दीजिए कि कम खा कम ही दे दिया, बहुत कम। ऐसा रखिए कि उसका पेट भर रहा हो। फिर आप अब बोलोगे कि चलो ये हो गया, अब एक से ढाई महीने तक आपने ये दे दिया, अब ढाई से लेके चार महीने तक आपको क्या देना चाहिए। तो इस एज में जो है आपका डॉग ब्रीड ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाता है, ग्रोथ शेड्यूल्ड में काफ़ी आगे आने लग जाता है। तो इस एज में आप उसको जो है कोई भी जो है पप्पी स्टार्टर फूड आता है वो स्टार्ट कर सकते हो। पेडिग्री, रॉयल कैनन, ऐसे अलग-अलग काफ़ी अच्छे अच्छे ब्रांड आते हैं, उसमें से आप कोई भी एक फूड ब्रांड सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप सबसे महंगा वाला ही लो, आप ऐसा लो जो कि उसको अच्छे से protein, vitamin, nutritions, omega, fatty acid जो भी रिक्वायरमेंट्स है वो मिल मिल रहे हैं। आप पैकेट के पीछे देख सकते हो क्या-क्या दिया जाता है, हार्मफुल तो नहीं है और ज़्यादा अच्छी चीज़ें मिल रही है तो आप वो दे सकते हो। साथ साथ इस एज में आप लिक्विड फूड टाइप में जो है दही और छाछ आता है, कोई भी हार्मफुल नहीं है, ये उनके लिए हेल्दी होते हैं और ऊपर से अच्छे भी होते हैं। काफ़ी सारे अलग-अलग विटामिन, न्यूट्रिशन ग्रोथ एज में काफ़ी ज़रूरी होती है, इसलिए ये आप दे सकते हो इस एज में। अब बात करते हैं चार से लेके छः मंथ तक आप उसे क्या दे सकते हो। तो देखिए इस एज में आने के बाद जो है आपको पप्पी का स्टार्टर फूड से लेके जो है चेंज करना पड़ेगा उसे। अब पप्पी फूड आता है डॉग ब्रीड के लिए, वो दे सकते हो आप। अब इसको देना आपको धीरे धीरे स्टार्ट कर देना पड़ेगा, क्योंकि स्टार्टर फूड पप्पी के लिए होता है जब वो काफ़ी कम एज का होता है। अब ग्रोथ एज में वो आगे आया है तो अब उसको थोड़ा पप्पी फूड दे सकते हो जो कि आता है।
अब इस एज में आप उसको जो है राइस दे सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा सोर्स होता है कार्ब्स का, प्रोटीन्स का, कार्बोहाइड्रेट्स का, जो कि आपके डॉग ब्रीड के लिए काफ़ी अच्छे होंगे। तो धीरे धीरे आप ये भी देना स्टार्ट कर सकते हो। साथ साथ उसे आप जो है इस एज में रोटी भी देना स्टार्ट कर सकते हो। काफ़ी सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि होममेड फूड देना देते हैं हम, तो क्या होममेड फूड में क्या क्या दे सकते हो? तो आप ये राइस दे सकते हो, दही दे सकते हो, छाछ दे सकते हो, रोटी दे सकते हो। लेकिन रोटी का याद रहे रेगुलरली फीड मत कीजिए, क्योंकि रोटी में ग्लूटेन होता है, उसके कारण आपके डॉग ब्रीड को जो हेयर फॉल इशू और एलर्जीज की इश्यूज हो सकती है, काफ़ी बार देखा गया है। तो रेगुलरली फीड मत कीजिए। आप चाहे तो कभी छाछ और डॉग फूड दे दिया, आ, कभी जो है छाछ में रोटी मिक्स और उसमें डॉग फूड डाल दिया, इस तरह से अलग अलग वे में कर सकते हो जिससे कि आपका डॉग ब्रीड को प्रॉब्लम ना हो। अब बात करते हैं छः से लेके बारह महीने तक आप उसे क्या दे सकते हो। अब देखिए एक ऐसी एज आ गई है जिसमें आपका जो है पप्पी फूड से लेके जो है स्टार्टर दे दिया, पप्पी पे आ गया, और अब उसको चेंज करना है एडल्ट फूड में। जो भी एडल्ट फूड ब्रांड्स आते हैं सारे ब्रांड्स में मिलता है ये सब, ऐसा कुछ नहीं कि कोई स्पेसिफिक की आपको लेना पड़ेगा, कोई भी ले सकते हो। बस इस तरह से लेना है कि जिसको उस एज में जो जो चाहिए उसमें मिल रहा हो। तो एडल्ट फूड आपको इस एज से स्टार्ट कर देना है। डॉग फूड आता है वो एडल्ट वाला लेना है। साथ साथ जो है आप इसमें उसको जो है एग दे सकते हो, चिकन दे सकते हो, टोफू दे सकते हो, पनीर दे सकते हो। लेकिन याद रहे कि जो कि एग दे रहे हो या फिर चिकन दे रहे हो उन्हें कच्चा कभी ना दे, इससे उसको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम और काफ़ी अलग प्रॉब्लम हो सकते हैं। हमेशा बॉईल करके ही दे, जो कि उसके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आप उसको बॉइल्ड एग दे सकते हो, चिकन दे सकते हो, लेकिन ऐसा भी मत कीजिए कि रेगुलरली फीड करके देना चालू कर रहे हो, इससे उसको हैबिट पड़ जाएगी और वो कुछ और नहीं खाएगा। तो कुछ कुछ टाइम में दीजिए, इंटरवल में दीजिए, कुछ दिनों बाद दीजिए, इससे कि उसको हैबिट नहीं पड़ेगी। अब इस ग्रोथ चार्ट में आपको एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ, वो है डिवॉर्मिंग। अगर आपने डिवॉर्मिंग उसकी नहीं की तो जितना भी मैंने खाना बताया, जिस एज में जो भी बताया, वो सब किसी काम का नहीं रहेगा। डॉग ब्रीड की एक पर्टिकुलर एज में डिवॉर्मिंग कराना काफ़ी ज़रूरी होता है। जब वो जब एडॉप्ट करके ले आओ, वैक्सीनेशन फर्स्ट दो, तभी ज़रूरी होता है कि उसकी डिवॉर्मिंग भी कराओ। इससे क्या होगा कि उसके पेट में कीड़े नहीं होंगे और आपके डॉग ब्रीड की जो है डिवॉर्मिंग कराने से जो कि कीड़े सारा प्रोटीन खा जाते हैं वो मर जाएंगे और आपका डॉग ब्रीड जो है जो भी खा रहा है उसकी बॉडी को लगेगा। इसलिए डिवॉर्मिंग ज़रूर से कराएं। सौ डेढ़ सौ रुपये की टैबलेट्स आती है, वो आपको करानी पड़ती है डिवॉर्मिंग कुछ कुछ इंटरवल्स में। सेकंड मैंने बताया वैक्सीनेशन। अब वैक्सीनेशन भी आपके डॉग ब्रीड के लिए काफ़ी ज़रूरी है। नाइन्टी परसेंट ऑफ आपके डॉग ब्रीड की लाइफ सेव इससे हो जाती है। काफ़ी सारी डिजीज़ प्रॉब्लम जो आगे चल के इसको हो सकती है वो वैक्सीनेशन के कारण रुक जाएगी और नहीं होगी, इसलिए उसकी वैक्सीनेशन भी बचपन से कराए। जब पप्पी होता है तब उसको जो है इनिशियली फ्रीक्वेंटली वैक्सीनेशन लगते हैं कुछ कुछ टाइम में। उसके बाद जब एडल्ट हो जाता है तो ईयरली में वन वैक्सीनेशन लगता है, सिर्फ वो होता है। तो वैक्सीनेशन में शुरुआत में थोड़ा खर्चा होगा, उसके बाद आपको साल में एक ही बार लगाना पड़ेगा। साथ साथ आप जो है सोयाबीन दे सकते हो आपके डॉग ब्रीड को, चने दे सकते हो, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स दे सकते हो। मैंने पूरी वीडियो बनाई है कि कौन से फ्रूट्स एंड वेजिटेबल उसके लिए सेफ़ है और किस तरह से दे सकते हो। उसकी वीडियो की जो है लिंक मैं आई कार्ड में या एंड स्क्रीन में दे दूँगा, आप वो भी दे सकते हो। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की ट्रीट भी बनाई जा सकती है, तो वो भी मैंने उसी वीडियो में बताया। तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा पॉइंट हो जाएगा। इस ग्रोथ शेड्यूल में ये फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स से काफ़ी सारे न्यूट्रिशंस, विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम जो भी मिलना चाहिए वो एक बूस्ट करेंगे आपके डॉग ब्रीड को। साथ साथ याद रखिए, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा वीक है पपी एज में या फिर एडल्ट एज में भी, तो आप मल्टीविटामिन्स, कैल्शियम की टैबलेट्स उसको दे सकते हो या सिरप दे सकते हो। लेकिन ये मैं बता नहीं सकता आपको, क्योंकि ये आपको वेट से पूछना होगा, क्योंकि डॉग ब्रीड की हेल्थ हिस्ट्री उन्हें पता होगी। काफ़ी सारे डॉग ब्रीड को ऐसा होता है कि इनकी ज़रूरत ही नहीं होती तो भी जो ओनर से ज़बरदस्ती देते हैं, तो पहले पूछ लीजिए, इफ़ नीडेड है तो ही दीजिए। तो इस बारे में आप वेट से कंसल्ट कर सकते हैं। तो ये था जो German shepherd का Growing Schedule. दूसरे डॉग ब्रीड के ऊपर चाहिए तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं, मैं जल्द से जल्द वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।